श्री राम इस पृथ्वी पर आए, भूलोक पर आए, मर्यादा का एक उदाहरण एक स्थापित करने के लिए, एक प्रतिष्ठा को स्थापित करने के लिए कि कैसे संभव है व्यक्ति रहे संसार में, अपने कर्म भी करे, परंतु साथ में अपने धर्म का भी पालन कर सके। और शायद जो अवतार होते हैं उनसे यही सबसे बड़ी शिक्षा होती है कि मनुष्य जब जब जीवन में दुविधा में हो, उसको क्या करना चाहिए, किसका अनुसरण करना चाहिए, वो अपने इष्ट से सीख सकता है कि यदि मेरी जगह भगवान राम होते तो क्या करते। कभी ऐसा मत पूछ लेना मेरी जगह यदि श्री कृष्ण होते तो क्या करते। वो लीला पुरुषोत्तम है। जब मर्यादा को एक दिखा दिया गया, स्थापित कर दिया गया, उसके बाद भगवान ने कहा है कि व्यक्ति वैसे ही मुक्त हो जाता है जैसे कृष्ण मुक्त थे, सब प्रकार से, सब ओर से। और भगवान राम जो हैं उन्होंने बस एक जीवन पर्यंत धर्म का पालन किया। जब उनसे कहा गया कि आपने मना क्यों नहीं किया वनवास के लिए, माता कौशल्या ने उनसे पूछा कि जब आपको वनवास दिया जा रहा था आप मना कर सकते थे, क्योंकि जो राज्याभिषेक का वचन है वो भी तो महाराज दशरथ ने दिया था। तो भगवान राम ने कहा कि सुनु जननी सोई सुत बड़ भागी, जो पितु मातु बचन अनुरागी, तनय मातु पितु तोष निहारा, दुर्लभ जननी सकल संसारा। अरे मां, क्यों व्याकुल होती हो, क्यों चिंता करती हो? वो संतान सुनु जननी सोई सुत बड़ भागी, वो तो अपने आप में बहुत बड़ी संतान है जो पितु मातु बचन अनुरागी, जो माता पिता के कहे के अनुसार चल सके। तनय मातु पितु तोष निहारा, जो जीवन में माँ अपने माँ और पिता को संतोष दे सके, दुर्लभ जननी सकल संसारा। समस्त संसार में ऐसा जो व्यक्ति है बहुत ही दुर्लभ है। मेरे तो ना करने का प्रश्न ही नहीं था, क्योंकि मेरे लिए कोई दुविधा ही नहीं थी। दुविधा इसलिए नहीं थी, भगवान राम ने कहा, क्योंकि मुझे तो माता और पिता दोनों ने कह दिया कि जाओ वनवास में।
कैकेयी ने मांगा और दशरथ ने कहा। यदि केवल महाराज दशरथ ने मुझे बोला होता कि राज्याभिषेक भरत का होगा और तुम्हारा वनवास होगा, और कैकेयी माँ ने बोला होता कि नहीं, ऐसा नहीं, तो शायद मैं दुविधा में पड़ता कि दोनों में से किसकी मानूं। फिर अपने मैं गुरु के पास जाता, उनसे पूछता कि इस परिस्थिति में मुझे क्या करना चाहिए, क्योंकि ऐसी परिस्थिति में तस्मात् शास्त्र प्रमाणम तो है नहीं कुछ। भगवान ने कहा ना, जब दुविधा हो तो शास्त्र को प्रमाण मानो। ऐसा तो पहले इतिहास में कभी हुआ नहीं था, तो शास्त्र को पढ़कर तो मैं सोच नहीं सकता कि किसकी मानूं। हालाँकि परशुराम जो अवतार हुए उन्होंने अपने पिता की मानी थी, जमदग्नि जो ऋषि हुए उनके पिता। पर वो अन्यत्र शास्त्रों के मत में अन्यत्र लिखा हुआ है कि वो एक मात्र भ्रांति थी, बाद में सब पुनर् वैसा ही हो गया था। तो भगवान राम ने कहा मेरे तो समय कोई दुविधा ही नहीं थी। माँ कैकेयी ने भी बोल दिया जाओ, और राजा दशरथ ने भी बोल दिया जाओ, तो मेरा तो रास्ता और सरल हो गया और सुगम हो गया। ऐसा मर्यादा का उदाहरण शायद युगों युगों में वास्तव में एक ही बार देखने को मिलता है कि जो व्यक्ति आपका तथाकथित हित अहित कर रहा है, उसको भी आप उसी दृष्टि से देखो जैसे कि वो व्यक्ति जो कि आपका हित कर रहा है। तथा मान अपमान यो, जो मान और अपमान में समान रहता है। कहना कितना सरल है, परंतु ये वास्तविक जीवन में, व्यवहार में इसको उतारना कितना कठिन है, इससे कोई भी अनभिज्ञ नहीं है। सब उस परिस्थितियों से प्रतिदिन गुजरते हैं।